अरे भाई इस मैडम को क्या हो गया? सो गई मैडम, कुछ ज़्यादा ही हो गया लगता है। अरे मैडम उठो। अरे उठ गए मैम, क्या बात है भाई। अरे मैम आपकी हेल्प कर दी मैंने। अरे भाई आपको सोना ही पड़ेगा, लो आपको सोना अगेन, लो लो हाँ लो लो लो, सुला दिया फिर से मैंने। आप सोई थी वही अच्छी थी। क्या भाई इतना क्या फोटो निकाल रहे हो? हाँ लाओ कैमरा। तो थर्टी अटैकर्स आ गए यहाँ पर, तो उन सबको मारना है हमें। और यहाँ पे देखिए ब्लास्ट कर देंगे भाई हम। Hello guys, welcome to my channel. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो गाइज आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं diamond casino and resort business mod के बारे में। तो गाइज एक और भी मॉड है जिसका नाम है मेगा business mod. तो उस मॉड में सारे बिजनेसेस अवेलेबल है, लेकिन ये सेपरेट business mod है हमारे diamond casino and resort business में। तो गाइज ये बहुत बेहतरीन मॉड है। तो इस मॉड की हेल्प से आप डायमंड कसिनो में एंटर कर सकते हो, वहाँ पे आप अलग अलग एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकते हो, जैसे कि आप कॉइन्स बाय कर सकते हो, डायमंड कसिनो में आप अलग अलग गेम्स खेल सकते हो। तो ऐसे बहुत सारी एक्टिविटीज़ आप कर सकते हो। और आपको एक गराज भी मिलता है और आपको एक पेंट हाउस मिलेगा जहाँ पे आपका ऑफिस होगा एंड आप उस डायमंड कसिनो एंड रिसोर्ट के सीईओ होंगे और आप सारी एक्टिविटीज़ को आप वहाँ से परफॉर्म कर सकते हो। तो देखिए ये हमारा diamond casino and resort business. तो देखिए आप यहाँ पे कसिनो में एंटर कर सकते हो और देखिए आप बन सकते हो सीईओ। सो आपको पेंट हाउस मिलेगा, उसमें आप सीईओ होंगे। वहाँ से आपको देखिए परचेस ऑप्शन, मिशंस, आपको गराज एक्सेसिबल हो जाता है, आपके लिए गराज भी मिलता है, बिग गराज, उसमें आप अपनी व्हीकल्स को स्टोर कर सकते हो। और देखिए ये रहे परचेस ऑप्शंस, देखिए अलग अलग आप गेम्स खेल सकते हो। और ये रहा आपका गराज, तो इसमें आप कार को सेव कर सकते हो अपनी, और यहाँ पे आप अपनी कार्स का कलेक्शन भी बना सकते हो। तो देखिए ये रहा बिग गराज और ये रहा आपका पेंट हाउस। और गाइज इससे आप स्पेशल मिशंस भी खेल सकते हो। तो काफ़ी बढ़िया मॉड है, तो इस मॉड को आप ज़रूर इंस्टॉल कर लेना। तो चलिए देखते हैं हम इस मॉड को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और हमारे क्या स्टेप्स रिक्वायर्ड है इस मॉड को इंस्टॉल करने के लिए। तो गाइज ये रहे हमारे इंस्टॉलेशन के स्टेप्स यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए ये मेरे GTA 5 के गेम वर्जन्स, तो मैंने ये दोनों भी गेम वर्जन्स पर मैंने टेस्ट किया है और ये मॉड बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है। तो गाइज ये है मेरा GTA 5 का क्रैक्ड वर्जन, तो उसमें भी ये वर्क कर रहा है। और ये है मेरे GTA 5 का पेड वर्जन, तो इसमें भी ये मॉड बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है। तो ये क्रैक्ड और पेड दोनों mods पर ये बिल्कुल सही तरीके से वर्क करता है। तो गाइज ये आप देख सकते हैं ये हमारा the diamond casino and resort का अपडेट। तो आप देख सकते हैं ये जुलाई ट्वेंटी थर्ड टू थाउजेंड नाइनटीन को ये अपडेट आया था। तो आपका जो गेम वर्जन है वो डायमंड कसिनो हाइस्ट का गेम वर्जन होना चाहिए या फिर लेटेस्ट गेम वर्जन होना चाहिए, जो कि हमारा समर स्पेशल अपडेट आया था, तो वो गेम वर्जन आपका होना चाहिए। तो कहा जाएगा तो आपका जो गेम का वर्जन था वो the diamond casino and resort का जो पैच है वो होना चाहिए या फिर उससे लेटेस्ट होना चाहिए। तो ये मॉड आपके गेम में बिल्कुल सही तरीके से वर्क करेगा। तो गाइस चलिए बढ़ते हैं रिक्वायरमेंट्स की तरफ।
तो यहाँ पर देखिए मैंने पांच स्टेप्स में डिवाइड किया यहाँ पर। तो स्टेप वन में आप देख सकते हो आपको स्टेप वन में इंस्टॉल करना है latest ScripthookV, latest ScripthookVDotNet, एक स्क्रिप्ट्स का फोल्डर क्रिएट करना है और उसमें इंस्टॉल करना है Native UI. तो गाइज ये दोनों भी स्टेप्स ऑप्शनल है यहाँ पर। तो गाइज अगर आप GTA 5 modding में एक बेस्ट सेटअप रेडी करना चाहते हो तो आप OpenIV भी इंस्टॉल कर लेना और एक mods का फोल्डर भी क्रिएट कर लेना। तो गाइज आप ये सारी स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपकी GTA 5 के लिए एक बेस्ट सेटअप रेडी हो जाएगा और आप कोई भी और मॉड इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन diamond casino heist and resort mod को वर्क करने के लिए आपको ये चार चीज़ें इंस्टॉल करना बहुत ज़रूरी है स्टेप वन में। तो गाइज ये सारी स्टेप्स मेरे how to install Fortuner mod video से कवर हो जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइज ये मेरा how to install Fortuner mod video, तो आप देख सकते हो इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आपको OpenIV कैसे इंस्टॉल करना है, Native UI, ScripthookV, ScripthookVDotNet, Menyoo Trainer. तो ये सारे सॉफ्टवेयर को हमें कैसे इंस्टॉल करना है वो यहाँ पर मैंने डिटेल में बताया इस वीडियो में। तो गाइज अगर अभी तक आपने मॉड के लिए एक बेस्ट सेटअप रेडी नहीं किया है और ये सारे सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप ये मेरा वीडियो देख लेना और ये सारे सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेना। तो अगर आपके पास ये पहले से इंस्टॉल होंगे तो आपको इन्हें इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं होगी। सिर्फ ध्यान रखना कि आपके जो भी सॉफ्टवेयर है वो अपडेटेड वर्जन के होने जरूरी है। तो गाइस स्टेप वन कंप्लीट होते ही आपको बढ़ना है स्टेप टू में, जहाँ पे आपको इंस्टॉल करना है Enable all interiors ये मॉड। और उसके बाद में हम बढ़ेंगे स्टेप थ्री में। तो ये स्टेप थ्री ऑप्शनल है, आपका जो डायमंड कसिनो उसमें लोडिंग के एरर्स आ रहे हैं तो ये आप इस स्टेप थ्री को परफॉर्म करना। तो स्टेप थ्री में हमें इंस्टॉल करना है Simple Trainer. तो Simple Trainer में देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा, तो आप Simple Trainer को F3 press करके एक्सेस करना। उसमें आपको जाना है टेलीपोर्ट में, अदर टेलीपोर्ट्स में आपको अनेबल MP Maps का ऑप्शन मिलेगा, उसे अनेबल कर देना। तो अगर आपको लोडिंग एरर्स आ रहे तो ही आपको ये स्टेप परफॉर्म करना है। तो गाइज इस पर मैंने अलग से वीडियो बनाई कि हमें Simple Trainer को कैसे इंस्टॉल करना है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर अभी तक आपने Simple Trainer को इंस्टॉल नहीं किया तो आप वो वीडियो देख लेना। तो उसके बाद में हमें बढ़ना है स्टेप फोर में, जहाँ पे हम इंस्टॉल करने वाले Benny's Original Motor Works. तो ये काफी जरूरी मॉड है गाइज। तो अगर आप इस मॉड को इंस्टॉल नहीं करोगे तो आप डायमंड कसिनो में एंटर हो नहीं पाओगे, आप कहीं और जगह टेलीपोर्ट हो जाओगे। तो गाइज आपका गराज, डायमंड कसिनो और पेंट हाउस बिल्कुल सही तरीके से वर्क करने के लिए आपको ये Benny's Original Motor Works को इंस्टॉल करना पड़ेगा, नहीं तो इनके इंटीरियर्स लोड नहीं हो पाएंगे और आप कहीं और जगह टेलीपोर्ट हो जाओगे। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है। तो इस मॉड के सिवाय हमारा जो diamond casino and resort business ये मॉड है वो वर्क नहीं करेगा, तो ये मॉड इंस्टॉल करना बहुत ज़रूरी है। तो उसके बाद में हमें बढ़ना है स्टेप फिफ्थ में, जहाँ पे हम इंस्टॉल करने वाले हैं diamond casino and resort business ये मॉड। तो गाइस चलिए डाउनलोड करते हैं इन mods को और बढ़ेंगे इंस्टॉलेशन स्टेप्स की तरफ। तो गाइस स्टेप वन के लिए आप मेरा how to install Fortuner mod video देख लेना और ये सारे स्टेप्स को फॉलो कर लेना। तो गाइस आप देख सकते हैं ये हमारा Enable all interiors ये मॉड। तो देखिए यहाँ पर करंट वर्जन मिलेगा अक्टूबर सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी का, तो इसे मैं कर लूँगा डाउनलोड। तो देखिए तो ये हो रहा है डाउनलोड यहाँ पर। गाइज ये हमारा Simple Trainer. तो अगर आपको Simple Trainer को इंस्टॉल करना है तो इस पर मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, आप उसे देख लेना और इस मॉड को इंस्टॉल कर लेना। तो इस मॉड को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो देखिए सिक्स डेज एगो का, तो यहाँ पर देखिए ये लेटेस्ट वर्जन है, तो उसे आप डाउनलोड कर सकते हो यहाँ से। तो गाइज ये हमारा Benny's Original Motor Works. तो देखिए यहाँ पर अक्टूबर टेन ट्वेंटी ट्वेंटी का ये लेटेस्ट वर्जन है, तो इसे हम कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर।
देखिए ये हो जाएगा डाउनलोड यहाँ पर। तो गाइज फाइनली हम डाउनलोड करने वाले diamond casino and resort business ये मॉड। तो यहाँ पर देखिए ये है हमारा करंट वर्जन, तो हम इसे कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर। तो गाइज हमारे यहाँ पे सारे mods हो चुके हैं डाउनलोड, बढ़ेंगे इंस्टॉलेशन स्टेप्स की तरफ। तो गाइज आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में ओपन है हमारी डाउनलोडेड mods की फाइल्स। तो देखिए मैंने तीनों भी mods को यहाँ पे डाउनलोड कर लिया है और राइट साइड में ओपन है मेरी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी। तो गाइज देखिए स्टेप वन के लिए आपको मेरा how to install Fortuna mod video देखना है। अगर आपने ये सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल नहीं किया है तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। और उसके बाद में हमें बढ़ना है स्टेप टू में, जहाँ पे हम इंस्टॉल करने वाले हैं Enable all interiors ये मॉड। तो गाइज आप देख सकते हो ये हमारा Enable all interiors ये मॉड। तो हम जाएंगे इसमें, तो आपको जाना है ई ए आई फोल्डर में। तो देखिए आपको ये सारी फाइल्स मिलेगी। तो देखिए आपको यहाँ पे जाना है GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में, यहाँ पे आपको स्क्रिप्ट्स का फोल्डर मिलेगा। आपको इन सारी फाइल्स को यहाँ पे करना है कॉपी और यहाँ पे स्क्रिप्ट्स फोल्डर में करना है पेस्ट। तो यहाँ पर हमारा Enable all interior ये मॉड इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पर हमारी स्टेप टू हो चुकी है डन। तो चलिए स्टेप थ्री ऑप्शनल है, तो इसके लिए मैंने सेपरेट से वीडियो बनाई है। तो अगर आप चाहते हो simple trainer को इंस्टॉल करना तो आप वो मेरा वीडियो देख सकते हो और simple trainer को इंस्टॉल कर सकते हो। तो अगर आपको गेम में लोडिंग के एरर्स आ रहे हैं तो ही आप इस मॉड को इंस्टॉल करना, नहीं तो इस मॉड को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए बढ़ते हैं स्टेप फोर में। तो स्टेप फोर में हमें इंस्टॉल करना है Benny's Original Motor Works. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मॉड है, नहीं तो आप डायमंड कसिनो में एंटर नहीं हो पाओगे, आप कई और जगह टेलीपोर्ट हो जाओगे, इसीलिए ये बहुत ज़रूरी मॉड है। और आप अपनी कार्स को गराज में भी सेव नहीं कर पाओगे और आप गराज भी एक्सेस नहीं कर पाओगे। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं Benny's Original Motor Works ये मॉड। तो गाइज आप देख सकते हैं ये हमारा Benny's Original Motor Works ये मॉड। तो हमें इसमें जाना है, हमें जाना है इस फोल्डर में। तो देखिए आपको ये सारी फाइल्स मिलेगी। यहाँ पर आपको जाना है GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में और यहाँ पे आपको मिलेगा स्क्रिप्ट्स का फोल्डर। आपको इन सारी फाइल्स को यहाँ पे करना है कॉपी और यहाँ पे स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में करना है पेस्ट। तो गाइज यहाँ पे हमारी Benny's Original Motor Works की फाइल्स यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दी हमने स्क्रिप्ट्स के फोल्डर में और हमारा ये भी मॉड इंस्टॉल हो चुका है। तो हमारा स्टेप फोर भी यहाँ पे हो चुका है डन। जो देखिए, तो चलिए बढ़ते हैं स्टेप फिफ्थ में, जहाँ पे हम इंस्टॉल करने वाले diamond casino and resort business ये मॉड। तो गाइज ये हमारा diamond casino and resort business ये मॉड। तो हमें इसमें जाना है। तो यहाँ पर आपको एक फोल्डर और इन दो फाइल्स को यहाँ पे करना है कॉपी और यहाँ पे आपको जाना है GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में। यहाँ पे आपको स्क्रिप्ट्स का फोल्डर मिलेगा और यहाँ पे करना है पेस्ट। तो यहाँ पर हमारा diamond casino and resort business ये मॉड इंस्टॉल हो चुका है। तो गाइज यहाँ पे हमने सारे mods को इंस्टॉल कर दिया है और हमारा ये mods installation का प्रोसेस यहाँ पे हो चुका है डन। तो यहाँ पे हमारा स्टेप फिफ्थ भी हो चुका है डन। तो चलिए बढ़ते हैं गेम में और एक्सेस करेंगे हम इस diamond casino and resort business को। तो चलिए जाते हैं डायमंड कसिनो में। तो गाइज यहाँ पे हमारी गेम हो चुकी है स्टार्ट। तो देखिए हम जाने वाले हैं हमारे डायमंड कसिनो एंड रिसोर्ट में। तो चलिए जाते हैं हमारे डायमंड कसिनो एंड रिसोर्ट में।
तो देखिए आपको यहाँ पे डायमंड कसिनो एंड रिसोर्ट का यहाँ पे सिंबल मिल जाएगा। तो ये देखिए ये आपका है गराज, तो आपको यहाँ पे गराज का सिंबल मिलेगा जहाँ पर अपनी कार्स को आप पार्क कर सकते हो। ये हमारा डायमंड कसिनो, तो यहाँ पर आप एक्सेस कर सकते हो। तो ये रहेगा आपका पेंट हाउस, तो इस पेंट हाउस में हम जा सकते हैं और हम वहाँ पे सीईओ बन सकते हैं। तो चलिए टेलीपोर्ट हो जाते हैं डायमंड कसिनो की तरफ। तो ये रहा हमारा डायमंड कसिनो। तो देखिए यहाँ से आप एंट्री कर सकते हो। तो पहले हम कार को पार्क करने वाले हमारी, तो हम गराज की तरफ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा press E to save a vehicle into garage और press Q to enter garage. तो पहले हम इस व्हीकल को हम सेव करेंगे, तो ई प्रेस करूँगा मैं यहाँ पर। यहाँ पे आपको गराज ऑप्शंस मिलेंगे, एंटर गराज, स्लॉट देखिए, तो स्लॉट वन में मैं सेव करूँगा, तो सेव करंट कार कर दूँगा। तो देखिए हमारी कार यहाँ पे सेव हो गई है। तो यहाँ पर मैं प्रेस करने वाला हूँ क्यू टू एंटर गराज, तो मैं क्यू प्रेस करूँगा और देखिए हम गराज में चले जाएंगे। तो देखिए गाइज, अगर आपने यहाँ पे Benny's Original Motor Works को इंस्टॉल नहीं किया तो आप इस गराज में एक्सेस नहीं कर पाओगे, आप कहीं और जगह टेलीपोर्ट हो जाओगे। तो देखिए ये हमारी लिमोजिन यहाँ पर आ गई है और यहाँ पे देखिए बिग गराज मिल जाएगा आपको। यहाँ पे आप अपनी कार्स का कलेक्शन कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर देखिए वीआईपी एरिया है यहाँ पर। तो देखिए आप यहाँ से सेल और बाय अ व्हीकल कर सकते हो। देखते हैं हम यहाँ से ई प्रेस करेंगे, यहाँ पर रिमूव अ व्हीकल करेंगे, स्लॉट वन। तो हमने हमारी कार को यहाँ पे सेल कर दिया है। तो देखिए हमारी कार यहाँ से चली गई है। तो हमने हमारी कार को यहाँ से सेल भी कर दिया है, तो हमें पैसे भी मिल गए उस कार के। तो ये भी काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है। तो आप अपनी कार्स को सेल कर सकते हो यहाँ से और पैसे कमा सकते हो। तो यहाँ से देखिए ई प्रेस करूँगा मैं और हम यहाँ पर बाहर आ गए। तो यहाँ पर गराज हमारा फुल्ली फंक्शनल है यहाँ पर। चलिए हम आ गए हैं डायमंड कसिनो के अंदर। तो देखिए यहाँ पर अगर आपको इंटीरियर को एक्सेस करना है तो यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हो, या फिर हम यहाँ से डायमंड कसिनो में एंटर हो सकते हैं। तो मैं ई प्रेस करूँगा। तो देखिए हम यहाँ पर डायमंड कसिनो में आ गए हैं। तो देखते हैं यहाँ पर है कैशियर, तो यहाँ से आप चिप्स को बाय कर सकते हो। तो ई प्रेस करूँगा यहाँ पर मैं चिप्स फॉर मनी। तो देखिए हम चिप्स, इतने सारे चिप्स हम बाय कर लेंगे। चलिए तो यहाँ पर देखिए हमने चिप्स बाय कर लिए है। तो GTA ऑनलाइन में ये पूरी तरह से फंक्शनल है। यहाँ पर आपको डेमो मिल जाता है। तो चलिए देखते हैं और कोई गेम खेल के यहाँ पर। और यहाँ पे देखिए आपको ये काउंटर है।
तो देखिए यहाँ पर हम अपग्रेड कर सकते हैं, press E to upgrade your casino membership. तो हम यहाँ से कसिनो मेंबरशिप यहाँ पे अपग्रेड कर सकते हैं। ई प्रेस करूँगा मैं और देखिए हम वीआईपी प्लस मेंबरशिप खरीदने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने वीआईपी प्लस मेंबरशिप हमने खरीद ली है। तो यहाँ पर हमें पेंट हाउस भी मिल रहा है देखिए, और आठ ऑप्शंस मिलते हैं यहाँ पर, painting options, put up art work. तो देखिए हमने आर्ट वर्क भी पुट कर दिया यहाँ पर। पेंट हाउस देखिए हमारा, तो यहाँ पर हम पेंट हाउस हमने बाई कर लिया है। तो इसकी स्टाइल हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। हम बार भी यहाँ पे लेंगे, तो यहाँ पर हमारे पेंट हाउस में हम बार भी इंक्लूड कर देंगे, स्पा भी इंक्लूड कर देंगे हम। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो मेंबरशिप है वो है वीआईपी मेंबरशिप। हमें फुल पेंट हाउस मिल रहा है यहाँ पे, फुल रूफटॉप एक्सेस है हमें, 35 Car Garage है, full business access starting on business level 10। तो इतने सारी फंक्शनलिटी हमें मिल जाती है। चलिए अंदर जाते हैं हम। ओ my God, बहुत बिग है ये। इनसाइड ट्रैक देखते हैं यहाँ पर क्या है। तो भाई अच्छा एरिया है ये भी। तो देखते हैं ये क्या है। स्टार्ट अ रेस, अरे वाह, हम यहाँ से रेस खेल सकते हैं, रेस टू विन। तो यहाँ पर हमारी व्हीकल ए रहेगी और देखिए स्टार्ट रेस कर देंगे हम। तो चलिए हमारी जो व्हीकल है वो फर्स्ट व्हीकल है। क्या बात है। तो यहाँ पर हमने ए व्हीकल को यहाँ पर सिलेक्ट किया है। यहाँ पर देखिए हम बेट लगा रहे हैं इस व्हीकल पर। तो यहाँ पर मैं कैंसिल कर रहा हूँ रेस। तो देखिए हम आ गए यहाँ पर। ओहो देखिए ये भी गेमिंग जोन है। तो देखिए हम ये भी खेल सकते हो। तो ये मुझे पता नहीं कैसे खेलते हैं। चलिए तो इनको भी आप एक्सेस कर सकते हो यहाँ से। देखिए तो ये सारे गेम्स आप खेल सकते हो यहाँ पर। तो देखिए हम यहाँ से रूफ टॉप में जा सकते हैं। तो हम आ गए रूफ टॉप पर और यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको ड्रिंक्स मेन्यू मिलता है और ये बढ़िया रूफ टॉप। देखिए हम ऊपर आ गए हैं यहाँ पर डायमंड कसिनो के टॉप फ्लोर पर। तो देखिए ये हमारा जकूजी, तो हम जकूजी में भी जा सकते हैं। तो ई प्रेस करूँगा और देखिए हम बैठ गए जकूजी में। तो भाई ज़बरदस्त है भाई, मज़ा आ गया। तो यहाँ पर देखिए स्विमिंग पूल भी मिल जाता है आपको। अरे वाह भाई, स्विमिंग करेंगे यहाँ पर। तो देखिए यहाँ से आप कसिनो में एंटर कर सकते हो और आप तो यहाँ पर देखिए हम पेंट हाउस में एंटर हो सकते हैं। तो मैं ई प्रेस करूँगा और हम जाएंगे हमारे पेंट हाउस में। तो ये रहा हमारा बढ़िया सा पेंट हाउस। देखिए तो यहाँ पर हम बैठ सकते हैं। देखिए हम शांति से यहाँ पे मज़े कर रहे हैं, चिल कर रहे हैं यहाँ पर। तो हमारे पेंट हाउस में हमें इतनी सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती है। देखिए तो देखिए हमारी इतनी सारी फैसिलिटीज़ तो हमें हमारे पेंट हाउस में मिल रही है। ज़बरदस्त भाई ज़बरदस्त, काफ़ी बेहतरीन इंटीरियर्स। यहाँ पर भी हमें जकूजी मिल रहा है, तो हम यहाँ पर भी बैठ सकते हैं, आराम से चिल करेंगे यहाँ पर। तो चलिए हम एंटर करने वाले हैं हमारे सीईओ रूम को। तो देखिए यहाँ से हम रूम को एक्सेस कर सकते हैं। ये हमारा सीईओ रूम, देखिए ये हमारा ऑफिस है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे आप press Q to sit on CEO chair to access menu. तो यहाँ पर मैं क्यू प्रेस करूँगा और देखिए हम यहाँ पर एक्सेस करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं प्रेस ई करूँगा। तो देखिए आपको यहाँ पे परचेस ऑप्शन मिल जाते हैं। तो देखिए हम एक्सपांड कर सकते हैं हमारे बिजनेस को। तो हम लेवल यहाँ पे बढ़ा देंगे। तो यहाँ पर हमने ये ट्वेल्व लेवल को बाई कर लिया है। कार्ड डेक ऑप्शन यहाँ पे परचेस इलाइट डेक, तो यहाँ पर हम परचेस इलाइट डेक कर सकते हैं हम। तो हमने इस डेक को भी परचेस कर लिया है। तो देखिए बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको। हम बिजनेस को सेल भी कर सकते हैं यहाँ से। प्रोडक्ट ऑप्शन में देखिए बाई सेल प्रोडक्ट, तो ये सारे ऑप्शन मिलते हैं आपको। मिशंस मिलते हैं, तो यहाँ से आप मिशंस खेल सकते हो। नॉर्मल मिशंस में देखिए आपको प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट, तो यहाँ पर आपको ये तीन नॉर्मल मिशंस मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको स्पेशल मिशंस भी मिल जाते हैं। और देखिए गराज, तो यहाँ पे हमें गराज में व्हीकल्स मिल जाती है। तो हम व्हीकल्स को हम रेंट पर भी दे सकते हैं। लैंड व्हीकल्स देखिए, तो गेट व्हीकल, तो अलग अलग व्हीकल्स यहाँ पर मैं गेट करने वाला हूँ। देखिए हमारे एंट्रेंस पर ये व्हीकल्स मिलेगी हमें। चिप्स मेन्यू देखिए यहाँ पे चिप्स फॉर मनी, तो यहाँ से हम चिप्स भी बाय कर सकते हैं। और यहाँ पे मिस्क, मिस्क में देखिए हम मार्कर कलर चेंज कर सकते हैं हम यहाँ से, यूआई कलर देखिए हम यहाँ से ऑप्शन चेंज कर सकते हैं जकूजी के। टेरेस पर पेड्स यहाँ पर मिलेंगे आप, टेरेस एरिया यहाँ पर देखिए आपको अलग अलग ऑप्शंस मिल जाएंगे, तो इन ऑप्शंस को भी आप डिस्कवर कर सकते हो। तो चलिए हम जाएंगे मिशंस पर और देखिए स्पेशल मिशंस में हमें प्ले टू विन, तो ये मिशन एक्टिवेट हो चुका है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम हो चुका है, तो हमें जाना है इस मिशन को खेलने के लिए। तो यहाँ पर हमें लगने वाली है गन, तो मैं एग्ज़िट करूँगा हेलीपैड की तरफ। देखिए यहाँ पर है हमारा हेलीपैड और हमारी कार भी है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर हमें प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है। तो देखिए यहाँ पर ये लोग हैं, तो यहाँ पर ये इन लोगों को मारना है हमें, तो ये हमारा मिशन है। अरे भाई इतने लोग आए कहाँ से, कुछ ज़्यादा ही लोग हैं यहाँ पर, सबको मारना है हमें। बम से ही काम चला लेंगे हम। लो भाई लो भाई, इन्हें भी हमने धो दिया है भाई। कार भी इनकी काफ़ी अच्छी है, क्या बेहतरीन कार है भाई ये।
तो देखिए अटैकर्स यहाँ पर ही है और मार रहे हैं हमें भाई। तो यहाँ पे धोना पड़ेगा इन सबको। तो भाई सबको हम मारने वाले यहाँ पर। लो तुम सब मुझे मारो, मैं सबको एक साथ मारने वाला हूँ यहाँ पर। अरे भाई मार रहे हो मुझे, लो भाई। तो देखिए आग लगा दी यहाँ पर मैंने। तो थर्टी अटैकर्स आ गए यहाँ पर, तो उन सबको मारना है हमें। और यहाँ पे देखिए ब्लास्ट कर देंगे भाई हम। तो लो भाई ट्वेंटी थ्री ख़त्म। और कितने लोग बचे भाई, ले लो, सबके लिए तोहफा है। अरे भाई लो लो भाई। और ये स्विमिंग पूल में है, तो स्विमिंग पूल में लीजिए। स्विमिंग पूल में आप क्या कर रहे हो? लो भाई यहाँ पे मिशन पास। तो यहाँ पर देखिए हमें इतने सारे पैसे मिल गए। तो यहाँ पर हमारा मिशन हो चुका है कंप्लीट। तो गाइज़ ये बेहतरीन मॉड है, तो आप इस मॉड को इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, और हाँ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। हम ऐसी मज़ेदार वीडियोस लाते रहेंगे। गाइज़ मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।